आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे Suven Pharma के बारे में। बहुत सारे इंटरनेशनल इन्वेस्टर इसमें लंबी कतार लगाकर खड़े हुए हैं। क्या न्यूज है, पूरा विश्लेषण करेंगे। ब्लैकस्टोन, जो ओवरऑल वर्ल्ड की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट फर्म समझी जाती है, वो भी इसके बाइंग के लिए इंटरेस्टेड है। पूरी न्यूज पढ़ेंगे, पूरी न्यूज का विश्लेषण किया जाएगा और बताया जाएगा टेक्निकल माध्यम से क्या है इसके बाइंग लेवल आपके लिए, और साथ ही साथ में लॉन्ग टर्म में अगर आप इसको निवेश कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया निवेश है, क्या होगा टारगेट लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। आइए चलकर शुरुआत करते हैं सबसे पहले Suven Pharma की जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन है। तो देखिए, इनके जो प्रमोटर हैं वेंकटेश वरलू जस्ती, ये हैदराबाद ऑर्गेनाइजेशन कंपनी है और इनकी वेंकटेश वरलू जी और इनकी फैमिली करीब करीब 60% से ज्यादा Suven Pharma को होल्ड करती है। अब क्योंकि pharma सेक्टर एक सिक्लिक साइकिल है, बहुत अच्छी तरह से इसने रिकवरी की है, पिछले एक साल में 4 सालों का रिटर्न दे दिया है। तो इस टाइम पर प्रमोटर थोड़े से यहां पर अपना स्टेक सेल करना चाहते हैं क्योंकि अच्छा पैसा मिल रहा है उनको, और क्यों ना हो इस टाइम पर कोविड के चलते हुए pharma सेक्टर ने बहुत बढ़िया काम किया है। तो उसके चलते हुए उन्होंने इन्वेस्टर्स को इनवाइट किया था बिडिंग के लिए, और देखिए बहुत बड़े लंबे बड़े बड़े नाम जो है लार्ज इंस्टीट्यूट आए हैं बाइंग मोड में यहां पर Suven Pharma की। प्रिंट मीडिया की न्यूज है, पूरी दिखाते हैं। तो देखिए ये कह रहे हैं Blackstone, CVC Capital, Warburg Pincus in race for Suven Pharma. ये तीनों की तीनों शॉर्ट लिस्ट कर ली गई हैं to buy a controlling stake in Hyderabad based Suven Pharma. जैसा आपको बताया है, ये यहां इंडिया की one of the oldest contract manufacturer है। जब कॉन्ट्रैक्ट मिलता है तो उसके बेसिस पर इसको बढ़िया तरह से सेल करते रहते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपकी अगर यूएस में कंपनी है, आप कॉन्ट्रैक्ट दे सकते हैं और वो आपके कॉन्ट्रैक्ट के लिए वेरियस कंपाउंड्स, कॉम्प्लेक्स बना सकते हैं और फिर आपको सप्लाई कर सकते हैं। इसका जो एनुअल ग्रोथ रेट है करीब करीब 7% का है इस इंडस्ट्री का, और जो कि यहां पर 30% की ओवरऑल मैन्युफैक्चरिंग रिक्वायरमेंट की दर्शाता है। तो ये ऐसी बात नहीं है कि कम एरिया में है, ये बहुत बड़े एरिया में है और इनका जो ग्रोथ है वो भी बहुत अच्छा रहेगा। तो इसलिए बड़े इन्वेस्टर्स इसमें लाइन लगाकर खड़े हुए हैं। ये न्यूज आप पूरी खुद से पढ़ सकते हैं, अगर आपको चाहिए तो बताइएगा। पर यहां पर हम सिर्फ न्यूज की बात नहीं करेंगे, इसका क्या इंप्लीकेशन होगा वो एनालिसिस सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमारे चैनल का। सरल भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे। Please consult your financial advisor before investing and trading. तो फंडामेंटली क्या है इस न्यूज का महत्व? तो सबसे पहले तो आप समझिए कि प्रमोटर को कोई फंड चाहिए या न्यू वेंचर करना है, उसके लिए ये अपना स्टेक सेल कर रहे हैं यहां पर। और लार्ज इन्वेस्टर्स को क्या चाहिए? उनको चाहिए कि कहीं पर उनको अगर कंट्रोलिंग स्टेक मिलता है, और स्पेशली अगर pharma सेक्टर की बात की जाए, पिछले 10 सालों से pharma सेक्टर ने बहुत कंपाउंडिंग रिटर्न जो दिया है वो निफ्टी से ज्यादा दिया है। तो इसलिए बाहर के फॉरेन इन्वेस्टर्स यहां पे बहुत उत्सुक है pharma सेक्टर में निवेश करने के लिए।
ये एक बहुत स्मॉल कैप की तरह से काम करती थी कंपनी, अब देखिए इसको मिड कैप का दर्जा दे दिया गया है। करीब करीब 12,000 करोड़ की कंपनी है ये, स्पेशली जब से ये कोविड के बाद इसने ग्रोथ दिखाई है। तो उस हिसाब से अगर आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में लगा के रख सकते हैं। इसका पीई करीब 43 के आसपास है और इंडस्ट्री का पीई करीब 41 के आसपास है, जो कि एक रीजनेबल रेंज है। हमारे हिसाब से 10% की रेंज में रहता है, तो कंपनी बढ़िया कंपटीशन के साथ काम कर रही है इस टाइम पर। तो ये अच्छा साइन है कंपनी का पीई के रेफरेंस में भी। अब यहीं पर अगर हम इनकी सेल्स की फिगर देखें तो देखिए मार्च में थोड़ा सा सबड्यूड था, पर उसके बाद में वापस 237, 238 करोड़ के आसपास की पिछले दो क्वार्टर में इनकी सेल्स हुई है। तो यहां से प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए तो सितंबर के क्वार्टर थोड़ा सा सबड्यूड था प्रॉफिटेबिलिटी में, 65 करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी थी, वहीं जून के क्वार्टर में 81 करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी थी। तो दोनों में ये अच्छी पोजीशन बन रही है। यहां पर लॉन्ग टर्म की दृष्टि से देखा जाए आगे आने वाले समय और बहाली लाएगा कंपनी में और अच्छे प्रॉफिट होंगे। एक्सपेंडिचर का ऐसा होता है, देखिए आपको समझाने की कोशिश करेंगे, इसको क्वार्टर ऑन क्वार्टर नहीं, आपको एवरेज देखना होता है, एवरेज इंक्रीज कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्योंकि किसी क्वार्टर में अगर उनका आर एन डी का एक्सपेंस ज्यादा हुआ, कोई बड़ी मशीन लगानी हुई या कोई एक्सपेंडिचर करना पड़ा किसी आर एन डी के लिए, तो उस क्वार्टर में एक्सपेंस ज्यादा रहेंगे, इसलिए प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ी कम हो सकती है। तो ये थोड़ा सा सीजनल व्यू रहता है। तो देखिए जैसे बताया आपको, जो इनके प्रमोटर हैं फैमिली बिजनेस, उनका 60% होल्डिंग है। पब्लिक आप और हम जैसे लोग करीब 30% होल्डिंग रखते हैं, डीआई 5% और एफआई अभी महज 4%। अगर ये स्टेक सेल होता है तो ये 34% के आसपास आ जाएंगे एफआईआई इसमें। तो इस बात का ध्यान रखना दोस्तों, ये एक लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बढ़िया डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, फिर हमारे डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स भी इसमें खरीदने की कोशिश करेंगे। तो फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है और हमारे चैनल का फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब जरा कुछ छोटा सा व्यू टेक्निकल का भी देख लिया जाए कि क्या हो रहा है। तो अगर हम इसमें 5 मिनट का चार्ट देखें तो कल की कहानी बहुत क्लियर थी। जैसे ही ये अनाउंसमेंट आया था कि इनको स्टेक सेल के लिए बढ़िया पार्टनर मिल गए हैं, तो देखिए कल इसने बढ़िया रुख दिखाया था। और क्षमा चाहते हैं कल हम वीडियो नहीं बना पाए थे, वरना इस वीडियो को आपको कल ही रिलीज कर दिया होता। कल हमारे को एक फैमिली फंक्शन में बाहर जाना पड़ा, जिसकी वजह से हम बहुत लिमिटेड वीडियो बना पाए थे कल मॉर्निंग में ही। और आज ये यहां पर ऑलमोस्ट फ्लैट ट्रेड कर रहा है 505 के आसपास। तो अब क्या रणनीति होनी चाहिए आपकी, आइए चलकर बताते हैं। तो देखिए अगर यहां पर हम इसका स्टडीज देखें आपके लॉन्ग टर्म चार्ट के बेसिस पर, तो कल वॉल्यूम भी बहुत अच्छा था, 3 मिलियन के आसपास हैंड एक्सचेंज हुए शेयर्स, जहां पर एवरेज वॉल्यूम 250 के के आसपास रहता है इस स्टॉक का। तो वॉल्यूम के साथ बढ़ा है और वो न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन थी जिसकी वजह से ये बहुत अच्छा बढ़ा है। आगे आने वाले समय इसके लिए बहुत पॉजिटिव रहेगा। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि टेक्निकली हम कैसे कह सकते हैं कि कौन सा लेवल खरीदे। तो देखिए अगर आप यहां पर सिंपल लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे तो जो सबसे पहला अब रेजिस्टेंस पहले हुआ करता था वो अब सपोर्ट की तरह से काम करेगा, वो है 482 के आसपास। तो ये नंबर ध्यान रखना। और दूसरा उसके लिए सपोर्ट रहेगा 436। टेक्निकली बात करें, पर क्या ये लेवल खरीदने के लिए नहीं, यहां पर हम आपको समझाएंगे, ये सपोर्ट के हिसाब से आपको बता रहे हैं। अब अगर हम इसमें स्टडीज ऐड करें, Bollinger band one of our favourite indicator जो आंसर को क्वेश्चन को आंसर करने की कोशिश करेगा, तो देखिए आपका जो पहला लेवल है अगर ये किसी वजह से रिट्रेस करता है तो नीचे आने की कोशिश करेगा और प्रोजेक्टाइल इसका यहां पर 475 के आसपास आ रहा है। तो जो हमारी आपको बाइंग सलाह रहेगी वो ये है, कुछ आप 500 की रेंज में खरीद सकते हैं और कुछ आपको जो खरीदना है 475 के आसपास। अपना रेशियो आप अपने रिस्क के बेसिस पर उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं और अगर किसी वजह से 475 नहीं आता है कोई बात नहीं है, उसको कैश की तरह से रखिएगा ताकि अगर कभी लेटर भी आए तो आप उसके लिए राइट अपॉर्चुनिटी रहे आपको खरीदने के लिए। अब यहां पर अगर हम कुछ और स्टडीज आपको दिखाएं जो कि आपको बताएंगे क्यों इसमें बाइंग हमने आपको करंट लेवल पर बताई है। जनरली हम लोग बाइंग करंट लेवल पर रेयरली बताते हैं, बट यहां पर ये बहुत बड़ा न्यूज है जिसकी वजह से आगे आने वाले समय में ये स्टॉक यहां से तेजी का रुख रखेगा, इस बात का आप ध्यान रखना। तो अगर हम यहां पर स्टडी ऐड करें सुपर ट्रेंड के बेसिस पर क्या चल रहा है, तो देखिए सुपर ट्रेंड ने बहुत अच्छा मोमेंटम दिखाया है। अगर आपने सुपर ट्रेंड सिंपल ट्रेंड को फॉलो किया होता टेक्निकली 367 से लेकर 505 के आसपास पहुंच गया, जो कि एक बढ़िया साइन है। अब यहां पर हम आरएसआई भी देखते हैं, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्सेस। अगर कभी ये ओवरबोर्ड जोन में आ जाता है तो थोड़ा सा आपको कॉशियस रहने की जरूरत है। और देखिए यहां पर ये 71 के आसपास चल रहा है। जनरली pharma सेक्टर में 70 के ऊपर थोड़ा पॉइजन माना जाता है स्टॉक को, वहां पर ना खरीदे, पर क्योंकि न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन है तो कुछ क्वांटिटी आप यहां पर खरीदने की सलाह दे रहे हैं और कुछ क्वांटिटी 475 के आसपास हमारे आने की उम्मीद है, वहां पर आप खरीद सकते हैं। तो ये आपके लिए एक राइट स्ट्रेटजी रहेगी अगर आप इस स्टॉक में अपनी होल्डिंग या फिर पोजीशन बनाना चाहते हैं। एक और पैरामीटर हम आपको दिखाएंगे यहां पर जिसके बेसिस पर हमने आपको बताया है क्यों आपको इसको अपने पोर्टफोलियो में जरूर जगह देनी है। तो देखिए MACD one of our another favourite indicator, जिसके बेसिस पर इसने कल के मोमेंटम के बाद यहां से पॉजिटिव बायस्ड शुरू कर दिया है और यहां से ये ऊपर जाने के लिए तैयार हो चुका है स्टॉक। तो जैसा बताया सिंपल कंक्लूजन करते हैं, टेक्निकल बेसिस पर ये एक अच्छा ट्रिगर है, स्टार्टिंग पॉइंट। और कंक्लूजन के लिए आपको बताया जाए, आप इसको कुछ क्वांटिटी 500 के लेवल पर खरीद सकते हैं, कुछ क्वांटिटी 475 के आसपास खरीद सकते हैं। हम इसमें बुलिश है, शायद आपका व्यू भी बुलिश है, तो आप हमें बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और हमारा अगर टारगेट की बात की जाए तो हम आपको इसको 3 साल के लिए होल्ड करने की रिकमेंडेशन देंगे और यहां से इसका जो हमारा Price है वो 1250 का है।
बारह सौ पचास रुपए का टारगेट, तगड़ा टारगेट, ऊंचा बाय करके रखिए और होल्ड रखिए इसको, आपका पोर्टफोलियो मल्टीबैगर बन जाएगा कुछ समय के बाद में। दोस्तों दोस्तों स्टॉक मार्केट में लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। अगर आप स्टॉक मार्केट में लर्निंग सीखना चाहते हैं या फिर Day Trading करना चाहते हैं तो आपके लिए हमने एक कस्टमाइज कोर्स डिजाइन किया है जिसमें हम डे टू डे की ट्रेडिंग सिखाते हैं और स्पेशली निफ्टी और बैंक निफ्टी में कैसे ट्रेड लेना है, कैसे करना है, उसके बारे में बताया जाएगा। ये जनवरी मंथ में डिस्काउंटेड रेट है एट थाउजेंड रुपीज का, आप एक महीने के लिए ट्राई कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत हैं। Bye guys.